यार हमार साथ अविनाश सर भी अविनाश सर गूड मॉनिंग बताएं सर आपकी पिक आफ देए गूड मॉनिंग अनिल जी आज जो स्टॉक हमको पसंद है वो फटिलाइजर स्पेस में है और कंपनी का नाम है दिपक फटिलाइजर कंपनी ने हाली में चौतिति माई में इसका पूरा इंपक्ट आपको FI 21 में देखने को मिलेगा तो यह एक अच्छी इंवेस्मेंट पिक करेंट लेवल्स पे हमारे साइट से ओके तो दिपक फटिलाजर यह है बहतरी शेर जहां पर करनी है आपको खरीदारी पाच से खुला है 22 जुला रहेगा हर 27 शेर पर 9 शेरों के राइट शीशू दिये जाएंगे 110 रुपे के दाम पर राइट शीशू में पैसा लगाना चाहिए पहला सवाल यह या फिर मार्केट से भी खरीदना चाहिए जो अभी करेंट प्राइस चल रही है अभी फेशन की क्या है आपकी राए मुझे लग रहा है कि अनिल जी जो राइट्स एंटेल्मेंट है वो पूरी तरह से शेरोल्डर को एपलाइ करना चाहिए यह ऐसा रिटेल प्लेयर है जो काफी वेल डाइवर्सिपाइड है बोथ प्रड़क्स के पॉर्ण्ड व्यूस है और जोग्राफिकली पैन इंडिया प्रेजन्स है हमको लग रहा है कि मार्केट से तो डेफिनिटली अभी एक्स राइट चल रहा है बट जो राइट्स की एंटेल्मेंट है उसे ना छोड़िए हमको लग रहा है कि कम से कम आने वाले 6-12 मैने के बाद और अच्छा इनो मोमेंटम देखने को मिलेगा और उसके प्रेजन्स के लिए अविनाज जी को काफी समय तक पसंद भी रहा है अविनाज जी क्या यह खरीबने का सही लेवल है यह थोड़ा इंतजार करना ठीक रहेगा अनिल जी मुझे लग रहा है कि आने वाला साल पिया इंडस्ट्री के लिए बहुत ही शांदार होने की एक्सपेक्टेशन रहेगी बहुत अग्रो केमिकल्स एस वेले जो इनका जो क्रैम बिजनस है यहाँ पे काफी अच्छी ओडर बुक है हमको लग रहा है कि अगर मार्केट में कोई गिरावट आती है तो डेफिनेटली एक बहतरी मोका होगा लेकिन अगर करेंट प्राइस की अगर बात करें तो मुझे लग रहा है कि बारा से पंदरा मैने के लिए यह अच्छा रिस्क रिवार्ट देने की शमता रखता है तो कॉलिटी कंपनी है कॉलिटी मैनेजमेंट है और जो दोनों सेक्टर में काम करते हैं यहां पर हैट्वेंट पॉजिटिव है तो डेफिनेटली एक अच्छा स्ट्रॉंग कैंट है जो आगे भी रिरेट हो सकता है तो इसको खरीदने का ही राय रहेगी लेकिन डेफिनेटली कि थोड़ा रिस्क रवार्ट कम रहेगा क्योंकि प्राइस निचले लेवल से काफी बाप चुका है ओके यह है आपके लिए राय पिया निचले लेवल पर खरीदेंगे तो ज्यादा बढ़िया है अभिना जी एक स्टॉक जिसके बारे में मैं आपसे पूछना चाहूंगा जिस तरह से आक्शन बिल्डप हम होते हैं भी देख रहे हैं क्या व्यू बना रहे हैं सर जहां तक डाइगनॉस्टिक स्टॉक का सवाल है क्योंकि आज खबर आईए कि महाराश्या में रेस्टिक्शन सटा दिये गए हैं कोई भी जाकर अपना टेस्ट करवा सकता है करोना क के लिए डॉक्टर प्रेस्रिप्शन की जरूरत नहीं है प्री एग्जिस्टिंग सिंप्टिम्स की भी जरूरत नहीं है थोड़े वॉल्यूम्स बढ़ते हैं जहां तक इस टेस्ट का सवाल है वैसे तो प्राइस कैप है पर क्या एक पॉस्टिव हो सकता है आगर और निवेशबो को यह थीम प्ले करना है क्योंकि यहां पर रिस्क रिवर्ड शायद मेट्रपोलिस से भी जाधा हो सकता है और और ओर ओर लॉंगर तर्म के लिए हमको लग रहा है कि यह ज्यादा तर B2C वाले प्लियर्स माने जाते हैं जहां पे वैलेशन इनको अच्छे मिलते हैं तो मुझे लग रहा है कि यह डेफिनेटली पॉजिटिव न्यूस है और इनके लिए डेफिनेटली जो भी उसके बाद देखने को मेलेगा पर नेट नेट पॉजिटिव बात हैं अब बनाएं सेर अनिल जी यह स्टॉक आपकी ने सुबह बताया था कंपनी का नाम है मिश्रदातु निगम इंफक्त कंपनी ने कल कंपनी के कॉन्फरेंस कॉल एटेंड की थी और कॉन्फरेंस कॉल मे अनिल जी बहुत ही कॉन्फरेंट कॉमेंटरी मैनेजमेंट से आई है कंपनी के पास करीबन 1400 क्रोर का ओर्डर बूक है कंपनी एक स्पेशलाइस प्लियर है जो डिफेंस और स्पेस को केटर करती है कंपनी का मानना है कि स्पेस में बहुत बड़ी अप्वार्शनेटी है तो मुझे लग रहा है कि कम से कम 270-275 का टागेट बन सकता है तो इसको डेफिनेटली वीक्निस में खरीदने की प्राय रही तो मिश्रधातु यह है वो स्टॉक जहां पर आपको करनी है खरीदारी